हेलो लर्नर्स, तो हमने अपनी स्टाफिंग कर ली, हमने अपना सेल्स बजट बना लिया, सेल्स पर्सन्स को उनका टारगेट दे दिया, स्टाफिंग करने के बाद उनका कंपनसेशन डिसाइड कर लिया। तो अब क्या करें? अब हम अपने एसी कैबिन में पैर पे पैर चढ़ा के बैठ जाएं? नहीं, अब हमारा मतलब हम सेल्स मैनेजर्स का रियल काम शुरू होता है। और हमारा काम क्या है? मैनेजिंग Salespeople और supervising salespeople. तो supervision is a very very important part of your leadership role. It is a very important part of managing your sales force. So let's see how to supervise salespeople. Now supervision generally it includes directing and controlling the day-to-day activities of the salespeople. मतलब आपके जो सेल्स पर्सन्स हैं उनकी रोज की जो एक्टिविटीज है, रोज की जो गतिविधि है, उनको डायरेक्ट करना कि किस डायरेक्शन में आपको काम करना है, किस एरिया में, किस प्रोडक्ट पे, किस कस्टमर पे ऊपर आपको काम करना है, और साथ ही साथ उनको कंट्रोल करना है कि भाई जो हम लोगों ने चीज़ें डिसाइड की हैं वो सब सिचुएशंस आउट ऑफ कंट्रोल नहीं हो, वो आपके परव्यू के अंडर आएगा। Now there are many many variations कि भाई Salespeople या सेल्स मैनेजर्स कितना स्ट्रिक्ट या कितना रिलैक्स supervision रखते हैं, वो डिपेंड करता है on lot of factors like nature of industry, nature of work, nature of sales people itself. But usually ऐसा देखा गया है कि जो Salespeople जिनको हम लोग कमीशन बेसिस पे रखते हैं उनको लेस supervision की जरूरत होती है in comparison to sales people जिनको हम लोग फिक्स सैलरी पे रखते हैं। इसका लॉजिक बहुत सिंपल है कि जिन लोगों का फिक्स सैलरी पे रख रहे हो तो आपको कड़ी नजर रखनी पड़ती है कि भाई आपको फिक्स सैलरी तो मिलेगी, पगार तो मिलेगी, बट आप काम कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो तो आपको उनके ऊपर वॉच रखनी पड़ती है। उसके लिए आप उनका अटेंडेंस चेक करते हो, सीसीटीवी कैमरास लगाते हो, मॉनिटर करते हो उनकी एक्टिविटीज। बहुत तरीके से लोग आजकल तो क्रिएटिव वेज आ गए। फॉर एग्जाम्पल मैं जान मैं थोड़े दिन पहले ही एक मैंने बैंक में एक लोन के लिए अप्लाई किया था, तो जो उनका जो सेल्स पर्सन जो मुझे लोन के बारे में समझाने आया था, तो सारी एप्लीकेशन होने के बाद, सब कुछ समझाने के बाद मुझे बोलता है कि सर मुझे आपके साथ एक सेल्फी खिंचानी है। तो मैं थोड़ा सा हैरान हो गया, I was little taken aback, I was like selfie क्यों खिंचवानी है भाई? तो उसने बोला कि नहीं सर, हमारे को अपलोड करना पड़ता है कस्टमर के साथ अपनी सेल्फी हमारे सेल्स रिपोर्ट के साथ, जहाँ पे उनको लोकेशन भी टैग करनी पड़ती है कि जो उन्होंने एड्रेस, मेरा जो भी एड्रेस उन्होंने मार्क किया था अपनी सेल्स रिपोर्ट में कि कस्टमर यहाँ पे रहता है, उस एड्रेस के साथ, लोकेशन के साथ उनको वो सेल्फी अपलोड करनी पड़ती है। उस सेल्फी में मैं आना चाहिए, मैं मतलब कस्टमर आना चाहिए, सेल्स पर्सन आना चाहिए, और साथ ही साथ जिस एड्रेस पे उन्होंने कस्टमर को मिले हैं वो सब चीजें अपलोड करनी पड़ती है। तो काफी इनोवेटिव तरीके अभी आ गए हैं सेल्स पर्सन को सुपरवाइज करने के। तो इसी तरह से अगर आप फिक्स सैलरी पे रखते हो तो थोड़ा स्ट्रिक्ट supervision की जरूरत होती है। वहीं पे अगर आप कमीशन बेसिस पे अगर आपके Salespeople काम करते हैं तो उनको supervision की लेस कंपेरेटिवली लेस जरूरत पड़ती है। उसका लॉजिक बिल्कुल सिंपल है। अगर वो नहीं बेच रहे हैं, अगर वो अपना सामान नहीं बेच रहे हैं या अपने ऑब्जेक्टिव्स नहीं पूरे कर रहे हैं, तो आपको उनको कुछ पैसा देना आएगा नहीं, तो अपने आप supervision अपने आप ही ठीक हो जाता है, because where compensation becomes the tool of supervision in that case. So supervision का जो मेन ऑब्जेक्टिव है आपके हिसाब से, the objective of supervision is to improve the job performance of the sales people. मतलब अगर आप इस नीयत से काम करोगे, जैसे मैं आपको एग्जांपल दे रहा था कि भाई वो आ, अपने सेल्स पर्सन को बोलता है कि जाओ ग्राहक के साथ जाके सेल्फी खिंचवा के अपलोड करो। मुझे अगर आप सही मायने में पूछेंगे तो थोड़ा सा ये सिली लगता है, थोड़ा सा बचकाना लगता है कि आप सेल्स पर्सन को इस तरह छोटे बच्चों की तरह अगर आप उनको मॉनिटर कर रहे हो। आपका मकसद, मैं हमेशा से समझाता हूँ मेरे स्टूडेंट्स को भी और इवन मेरे साथ जो मेरे कलीग्स है, को वर्कर्स भी है, मैं उनको समझाता हूँ, हमारा मकसद ये नहीं होना चाहिए कि सेल्स पर्सन बेईमान है और हम उसके ऊपर कड़ी नजर डाल के रखें, एक पेरेंट की तरह या फिर एक जेलर की तरह हम उनके ऊपर नजर रख के रखें। अगर आपका ये स्टाइल होगा supervision का, तो आपकी सेल्स फोर्स में कहीं ना कहीं डिससेटिस्फैक्शन आएगा। उसकी जगह पे आपका ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए कि you should try to improve the performance of the sales people. अगर आप अपने सही सेल्स पर्सन को सही तरीके से मोटिवेट करोगे, उनकी परफॉर्मेंस को सही तरीके से सुपरवाइज करोगे, तो अपने आप वो काम करने के लिए मोटिवेट होंगे। खैर, ये मेरा मानना है, this is my view, you probably have another point of view. Sales manager जो नॉर्मली ये कई काफी मेथड्स कंबाइन करते हैं अपने Salespeople को सुपरवाइज करने के लिए और उनसे इंटरेक्ट करने के लिए। They are broadly categorized categorized into direct supervisory methods and indirect supervisory methods. So हम डिटेल में एक एक टाइप ऑफ ये जो supervisory supervisory methods है, इनको डिटेल में हम लोग देखेंगे। सो, सबसे पहले let's see the direct supervisory methods. तो डायरेक्ट मेथड्स के अंदर मतलब आप डायरेक्टली अपने सेल्स पर्सन के ऊपर जो वॉच रखते हैं, उसमें जो पहला मेथड है that is telecommunication. बहुत सिंपल है कि सेल्स मैनेजर, आप अगर मैनेजर हो तो अपने सेल्स पर्सन के ऊपर आप नजर रखते हो या उसको सुपरवाइज करते हो किस जरिए से, तो टेलीफोन से, ईमेल से, अब मोबाइल फोन्स आ गए हैं, वॉइस मेल्स आ गए, कंप्यूटर बेस्ड सपोर्ट सिस्टम्स आ गए हैं, तो आप उनके साथ लगातार टच में रहते हैं, देखते हैं कि भाई वो किस तरह से किस प्रकार काम कर रहे हैं। ये जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल दिया कि भाई आपको फोटो खींच के अपलोड करनी है, तो this is also something done by telecommunications. मेरे कुछ मित्र हैं, मैं उनको जानता हूँ, वो अपने ट्रांसपोर्टर्स को या अपने डिलीवरी बॉयज को किस तरह से ट्रैक करते हैं, तो उनके डिवाइसेस की लोकेशन ट्रैक करते हैं। Again this is with the help of telecommunications. तो आप इस तरह से सुपरवाइज कर सकते हो कि आपका sales person on the job है, टाइम वेस्ट तो नहीं कर रहा है। आ, कई मतलब ये टेलीकम्युनिकेशन से ना सिर्फ आप उनसे नजर रख सकते हो, बट आपकी कई एक्टिविटीज जैसे कि रिपोर्ट लिखना हुआ कॉल प्लानिंग हुआ, कस्टमर इंफॉर्मेशन एक्सेस करना हुआ, कोटेशन सबमिट करना हुआ, कस्टमर्स के साथ कम्युनिकेट करना हुआ, करस्पॉन्ड करना हुआ, ये सब आप अभी टेली टेलीफोन के माध्यम से या इंटरनेट कम्युनिकेशन, जिसको आईसीटी हम बोलते हैं, इंटरनेट एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, आप इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, आप उससे भी अपने कस्टमर्स के साथ कर सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल नॉर्मली पुराने जमाने में क्या होता था कि अगर आपको अपने कस्टमर से एक परचेज ऑर्डर लेने जाना है तो आप उठ के अपने ऑफिस से उसके ऑफिस में जाते थे, वहां से परचेज ऑर्डर लेके आते थे, फिर उसको पंच करते थे, फिर उसको आप अगर आप बिल भेज रहे हैं, इनवॉइस भेज रहे हैं तो आपको फिजिकली भेजना पड़ता था या वाया कुरियर भेजना पड़ता था। अब तुरंत विद इन अ सेकेंड आप उसको व्हाट्सएप कर दीजिए, ईमेल कर दीजिए। अगर आपको उससे कोई बात करनी है, अगर आप कस्टमर से मिलने फिजिकली नहीं जा पा रहे तो आप एक वीडियो कॉल कर सकते हैं, टेलीफोन कर सकते हैं। तो ये चीजें बहुत फास्ट हो गई है इससे। It improves accuracy, productivity and management effectiveness. Management effectiveness कैसे इंप्रूव होती है कि फॉर एग्जाम्पल मेरा एक सेल्स पर्सन फील्ड में है और उसको कोई बात नहीं समझ में आ रही, मुझे उसको कोई चीज डिटेल में समझानी है, तो नॉर्मली मैं उसको ऑफिस बुलाऊं, उसकी जगह पे मैं उसको बोलूं कि अगर वो कस्टमर की साइट पे खड़ा है और उसको कोई डाउट मन में आ रहा है, मैं उसको बोलूंगा तू दो मिनट बाद कस्टमर से मिलने जा, मेरे साथ फोन पे बात कर ले या वीडियो कॉल पे बात कर ले, और आप उसको वहीं पे ऑन द जॉब ट्रेनिंग दे सकते हो। तो इसीलिए आपकी मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस भी कहीं ना कहीं से इंप्रूव होती है। नेक्स्ट जो डायरेक्ट सुपरविजरी मेथड है that is sales meeting. Sales meeting बहुत सिंपल, जहाँ पे जैसे आप सेल्स मैनेजर्स अगर कोई भी उनको बात कम्युनिकेट करनी पड़ती है अपनी पूरी टीम के साथ, जैसे कोई उन्होंने पॉलिसी चेंज किया है, कोई प्रोसीजर चेंज किया है, या कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम अगर रखा है, या उनको जस्ट अपने Salespeople को इंस्पायर करना है, मोटिवेट करना है, तो ये सारी चीजें वो Sales Meetings के द्वारा कर सकते हैं, जहाँ पे वो अपने सेल्स पर्सन को बुला के उनके साथ एक तुरंत एक मीटिंग अरेंज करके and they can communicate whatever they want to do with their sales person. Normally मैंने जो देखा है, जो आजकल जो इफेक्टिव टीम्स है, वो सब सुबह सुबह अपना काम शुरू करने से पहले एक मॉर्निंग मीटिंग करते हैं। तो इन मॉर्निंग मीटिंग के अंदर ये पूरे दिन की प्लानिंग होती है, पूरे दिन की जो अनाउंसमेंट्स होती है वो होती है। आ, कई कंपनियां दिन खत्म होने के बाद डीब्रीफिंग करते हैं, तो डीब्रीफिंग भी एक तरह की Sales Meetings होती है जहां पे आप इस तरह की वार्तालाप, इस तरह का डिस्कशन कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मेथड है दैट इज Personal Contact. अब ये मेथड में क्या है कि अगर आपका सेल्स पर्सन थोड़ा सा ऐसा वीक फील कर रहा है, यहाँ पे कहीं पे उसको ऐसा लग रहा है कि सर मैं इस कस्टमर को नहीं क्रैक कर पा रहा हूँ, या आपको लगता है उसकी इफेक्टिवनेस जितनी आपको उससे उम्मीद है उससे थोड़ी सी कम है, तो आप उसको डांटे डपटे और बिना कुछ समझे उस पर चिल्लाए, उसकी जगह पे आप क्या कर सकते हैं कि सेल्स मैनेजर वो कस्टमर के पास जाता है सेल्स पर्सन के साथ। मतलब सेल्स पर्सन जब अपनी सेल्स कॉल करने जा रहा है, अपनी प्रेजेंटेशन करने जा रहा है, तो वो सेल्स पर्सन के साथ सेल्स मैनेजर भी जाता है और सेल्स मैनेजर बैठ के सिर्फ उसको ऑब्जर्व करता है।
या फिर कस्टमर को अगर कोई स्पेसिफिक प्रॉब्लम है या कस्टमर को कोई स्पेसिफिक अगर कोई इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप उसके एक मेंटर की तरह, उसके गाइड की तरह आप उसको हेल्प कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल इफ अगर there is a particular problem और the sales person need particular training या कोई टीम सेलिंग एफर्ट उसको चाहिए, तो वहां पे आप सेल्स मैनेजर जो सेल्स पर्सन को पर्सनली सिखा सकता है। वहीं पे अगर Personal Contact का एक और पहलू ये भी है कि एक बार कॉल पूरी होने के बाद या आप जो भी आप ऑब्जर्व करते हैं सेल्स पर्सन के अंदर, तो एज अ मैनेजर आप उसके साथ उसके साथ बैठ के वन ऑन वन बेसिस पे, क्लोज डोर के अंदर वन ऑन वन बेसिस पे आप उसकी स्ट्रेंथ्स डिस्कस कर सकते हैं कि देखिए बेटा तुमने ये ये सही किया, ये ये तुमने गलत किया, ये तुम्हारी वीकनेसेस है, आप इस चीज को सुधारोगे तो आप आगे बढ़ पाएंगे। तो यहाँ पे ध्यान क्या रखना है, हमको डांटना नहीं है, हमको एक ऐसा नेगेटिव जजमेंटल एटीट्यूड नहीं रखना है, हमको एक टीचिंग एटीट्यूड रखना है। टीचिंग से ही हम लोग नेक्स्ट जो मेथड है उसके ऊपर आ जाते हैं, विच इज Coaching. Coaching के अंदर क्या होता है, ये जो आपने Personal Contact का जो supervision बोला उसके नेक्स्ट स्टेप Coaching के अंदर सेल्स मैनेजर जो है वो कंटिन्यूसली कॉन्सेंट्रेट करता है कि मैं अपनी सेल्स फोर्स को डेवलप करता रहूं, उनको नए नए मेथड सिखाऊं, उनको नई नई चीजों से ट्रेनिंग दूं, नए उनको ऑन द जॉब इंस्ट्रक्शंस दूं, डेमोन्स्ट्रेशन दूं, प्रैक्टिस दूं। अब ये करने के लिए there should be a high level of trust and respect between the salesperson and the sales manager. तो जिस तरह से एक टीचर और एक स्टूडेंट का रिलेशनशिप होता है, एक स्टूडेंट कब टीचर से अच्छे से सीखता है, जब स्टूडेंट दिल से अपने टीचर की रिस्पेक्ट करता है, दिल से ये मानता है कि नहीं मेरा टीचर मेरा भला चाहता है, तभी स्टूडेंट अच्छे से अपने टीचर की बात सुनता है। वही बात यहाँ पे की जा रही है कि आप एज अ सेल्स मैनेजर सबसे पहले तो अपनी टीम का विश्वास जीतिए, उनका रिस्पेक्ट जीतिए। आपके एक्शंस में दिखना चाहिए कि पहले तो आप खुद एक अच्छे सेल्स पर्सन है तो आप लोगों को ज्ञान बांट पाएंगे। नहीं तो फिर वही होता है कि नहीं भाई सर तो बस बैठे-बैठे हवा में बातें करते रहते हैं, उनको खुद तो कुछ आता नहीं है, हमको सिखाते रहते हैं। इसीलिए ये बहुत जरूरी है कि Coaching जब भी आप करते हैं तो there should be a respect and trust between you and your sales person. ठीक है, तो इसी के साथ direct supervisory methods हमारे खत्म हुए। Next we will talk about indirect supervisory methods of sales supervision. तो इसमें जो सबसे पहला मेथड है that is sales reports. Now direct और indirect methods में फर्क क्या है? डायरेक्ट के अंदर आप direct one on one basis पे, मतलब एक Personal Contact के अंदर या ग्रुप कॉन्टैक्ट के अंदर अपने सेल्स पर्सन से बात करते हैं। यहाँ पे आप इनडायरेक्टली, मतलब there is no direct contact but indirectly, जैसे आपने कम्युनिकेशन के अंदर सीखा है वर्बल नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, यहाँ पे आप एक रिटर्न तरीके से या फिर Reports के थ्रू या कंपनसेशन के थ्रू इनडायरेक्टली अपने Salespeople को सुपरवाइज करते हैं। चलिए देखते हैं। सबसे पहला है Sales Reports.
तो Sales Reports बहुत इंपॉर्टेंट टूल है आपके सेल्स पर्सन को मॉनिटर करने का, सुपरवाइज करने का। इनफैक्ट मेरा ये मानना है कि this is the most important tool that any manager has to supervise the sales people. Now आपकी जितने भी सेल्स पर्सन की जितनी भी एक्टिविटीज है, they can be monitored and evaluated as a supervisory tool by using sales reports. Sales reports क्या होती है? आ, हर कंपनी अपने अपने ढंग से रिपोर्टिंग करवाता है। जैसे मैंने कई कंपनीज में देखा है कि जब भी सेल्स पर्सन अपना दिन शुरू करता है तो दिन शुरू करने से पहले उनका कॉल प्लान होता है, कॉल शीट होती है कि आज के दिन में मैं कितने कितने लोगों से बात करने वाला हूँ, कितने लोगों को विजिट करने वाला हूँ। फिर वो उन सब जगह पे विजिट करके आता है। विजिट करने के बाद वो बैठ के अपनी कॉल शीट भरता है, क्या हुआ, कितना टाइम स्पेंड हुआ, ऑर्डर मिला कि नहीं मिला, नहीं मिला तो क्यों नहीं मिला, ग्राहक ने क्या बोला, दोबारा कब आना है, कैसे आना है। तो ये पूरी एक रिपोर्ट बनाता है और वो रिपोर्ट पूरा दिन होने के बाद रिपोर्ट फाइल की जाती है। तो ये रिपोर्ट ना सिर्फ supervision के लिए हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, बट इसमें जो डेटा होता है कस्टमर का या कॉम्पिटिटर्स का, ये डेटा कंपनी अपनी मार्केटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम में यूज कर सकती है। मतलब कि कंपनी ये एनालाइज कर सकती है कि कस्टमर क्या खरीद रहा है, क्यों खरीद रहा है, हमसे नहीं खरीद रहा है तो कॉम्पिटिटर से खरीद रहा है, किस प्राइस पे खरीद रहा है। ये सारी जानकारी अगर आप ढंग से रिपोर्टिंग करते हैं या करवाते हैं अपने सेल्स पर्सन के थ्रू, तो ये सब इंफॉर्मेशन आपको मिल सकती है। आइडियली जो सेल्स रिपोर्ट होती है इसका कोई ऐसा फॉर्मेट या कोई फिक्स फॉर्मेट नहीं होता, हर एक कंपनीज की अपनी अपनी रिपोर्ट्स होती है। आइडियली इसके अंदर जो जो इंफॉर्मेशन होनी चाहिए that should be information about the calls made, मतलब आपने पूरे दिन में कितने कितने कस्टमर से मिल के आए, कितने ऑर्डर्स आपने ऑब्टेन किए, कितने नए कस्टमर्स बनाए, कॉम्पिटिटिव एक्टिविटीज मतलब आपके कॉम्पिटिटर्स ने क्या काम किया, कस्टमर्स की क्या प्रॉब्लम थी, क्या नीड्स थी, एक्सेट्रा। ये सब बातें अगर आप अपनी Sales Reports में डालेंगे तो it is very helpful. Now sales persons they are also required to submit a call plan के आने वाले पीरियड में कल परसों या नेक्स्ट वीक के अंदर आप कौन से कौन से कस्टमर्स को विजिट करने वाले हो, ये भी बहुत important part of your sales report होता है। नाउ ये कॉल प्लान क्यों हेल्पफुल है, क्योंकि जब एज अ सेल्स मैनेजर आप ये कॉल प्लान देखते हो कि नेक्स्ट वीक में मेरा सेल्स पर्सन कहाँ जाने वाला है या कल मेरा सेल्स पर्सन कहाँ जाने वाला है, तो आप उसको डायरेक्ट कर सकते हो कि देख भाई तू पूरा हफ्ता ए कैटेगरी के कस्टमर्स के पास जाके आया है, थोड़ा सा बी और सी कैटेगरी, बी और सी क्लास के कस्टमर्स को भी ध्यान दे दे, या फिर थोड़ा सा टाइम नए कस्टमर्स के ऊपर भी स्पेंड कर दे, तो आप उसको डायरेक्ट कर सकते हो। This is the role of supervision. तो आप उनको डायरेक्ट कर सकते हो कि भाई आप थोड़ा सा दूसरे क्लास के भी ऑफ कस्टमर्स को भी देख लीजिए। And this is one of the main responsibilities of the sale people. Report बनाना हर एक सेल्स पर्सन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर वो टाइम से नहीं बनाते हैं तो आपको उनको थोड़ा सा गाइड करना चाहिए। एंड कई कंपनियां Salespeople को रिवॉर्ड करती है, इवैल्यूएट करती है on the basis of their timely and accurate information in the sales report, कि आपने अपनी रिपोर्ट टाइम से फाइल की नहीं की, उसमें इंफॉर्मेशन कितनी है कितनी नहीं है, इसके बेसिस पे बाकायदा परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन होता है और रिवॉर्ड नक्की होता है। ठीक है, so sales reports are a very important supervisory tool for a sales manager.
अब हमारा जो नेक्स्ट इनडायरेक्ट सुपरविजरी मेथड या इनडायरेक्ट सुपरविजरी टूल है वो कौन सा है? That is our compensation plan. मतलब कि हम लोगों ने जो इससे पहले वाले टॉपिक में देखा, जो आप जिस मेथड से या जिस टाइप से अपने सेल्स पर्सन को कंपनसेशन, उनकी सैलरी, कमीशन, बोनस देते हैं, वो अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट सुपरविजरी मेथड है। तो कैसे? तो Compensation Plan के जरिए आप किस चीज का पैसा दे रहे हैं, किसका ज्यादा पैसा दे रहे हैं, किसका कम पैसा दे रहे हैं, या किस चीज पे आप रिवॉर्ड कर रहे हैं, किस चीज पे रिवॉर्ड नहीं कर रहे हैं, ये इनडायरेक्टली सेल्स पर्सन को एनकरेज करता है to carry out those activities that will maximise their income. क्योंकि हर एक सेल्स पर्सन यही चाहेगा कि मैं ज्यादा से ज्यादा कमीशन बनाऊं, ज्यादा से ज्यादा सैलरी बनाऊं, ज्यादा से ज्यादा इंसेंटिव बनाऊं। तो आप एक Compensation Plan के द्वारा डायरेक्ट कर सकते हैं उन एक्टिविटीज को जो उनके, आपको कंपनी को एक प्रॉफिट कमा के दे या कंपनी को फायदा करवा के दे, and you can influence the effort and time spent by sales people on various activities. Example के द्वारा आपको समझाता हूं कि अगर आप चाहते हैं कि हमारे सेल्स पर्सन ना सिर्फ हमारे एक एग्जिस्टिंग कस्टमर्स को प्रोडक्ट बेचे, बट वो महीने के अंदर कम से कम चार पांच नए कस्टमर बनाए, साथ ही साथ पुरानी पेमेंट्स हमारी कलेक्ट करके आए, तो आप क्या करेंगे? फिक्स सैलरी उनको देंगे कि ठीक है, आप जो नॉर्मल सेलिंग कर रहे हैं उसके लिए हम फिक्स सैलरी दे रहे हैं। हर पांच नए कस्टमर पे आपको एक दो हजार रुपए का या पांच हजार रुपए का हम बोनस दे देंगे। फिर अगर आप पुरानी पेमेंट लेके आते हैं तो जितनी भी पुरानी पेमेंट लेके आ रहे हैं उसका टू परसेंट, फाइव परसेंट आप आपको कमीशन दे देंगे। तो इस तरीके से क्या हो रहा है, आप डायरेक्टली उनको नहीं बोल रहे हो कि आपको पेमेंट पे भी काम करना है, नए कस्टमर्स पे भी काम करना है, but just what are you rewarding, आप किस चीज का कंपनसेशन दे रहे हो, ये अपने आप में उनको एक गाइडेंस बन जाता है। Salespeople बहुत समझदार होते हैं, उनको पता है कि भाई कहाँ हमारा फायदा है, तो अपने आप वो उधर काम करना शुरू कर देते हैं। नेक्स्ट जो हमारा इनडायरेक्ट सुपरविजरी मेथड है, that is sales analysis. Sales analysis हम आगे आने वाले टॉपिक के अंदर डिटेल में समझेंगे। हाल फिलहाल आपको सिर्फ इतना समझना है कि अगर हम उसको supervision मेथड की तरह देख रहे हैं, it is nothing but to evaluate the performance of each salesperson by comparing what was sold and how much was sold with the sales quotas और टारगेट। मतलब कि आपने अपने सेल्स पर्सन के लिए पहले से सेल्स कोटा सेट किए हुए हैं, टारगेट सेट किए हुए हैं, वो हम लोगों ने ऑलरेडी हमारे कोर्स में पहले देखा हुआ है। तो आपने जो कोटाज और टारगेट सेट किए हुए हैं उसके बेसिस पे किसने क्या बेचा, मतलब कौन सा प्रोडक्ट बेचा, हाई वैल्यू प्रोडक्ट बेचा, लो वैल्यू प्रोडक्ट बेचा, क्या बेचा और कितना बेचा, कितनी क्वांटिटी में बेचा, इससे आप Sales Analysis कर सकते हो। किस तरह का एनालिसिस होगा कि अगर आपको लगता है कि हमारी हाई प्रॉफिट वैल्यू आइटम कम निकल रही है, या फिर आ, हमारा जो आ, एक न्यूअर प्रोडक्ट है वो थोड़ा कम बिक रहा है, तो आप देख सकते हो कि भाई व्हाट इज द प्रॉब्लम, दिक्कत क्या हो रही है, सेल्स पर्सन में प्रॉब्लम आ रही है, क्वालिटी में प्रॉब्लम आ रही है, मार्केट में प्रॉब्लम आ रही है, तो आप उसको एनालाइज कर सकते हो और उस बेसिस पे you can work on it. ठीक है, लास्ट जो आपका इनडायरेक्ट सुपरविजरी मेथड है that is expense accounts या एक्सपेंस Reports. बहुत सिंपल है, जैसे आपने Sales Reports के अंदर ये देखा कि आप क्या बेच रहे हो, कैसा बेच रहे हो, किसको बेच रहे हो, उसी का एक दूसरा पहलू है कि आप सेल के साथ साथ अगर ये देखते हो कि वो खर्चा किन आइटम्स पे कर रहे हैं। अभी आपको अगर नजर रखनी है कि मेरा सेल्स पर्सन कितना काम कर रहा है, सारा दिन फोन पे बैठा रहता है क्या, तो आप देखोगे कि भाई उसका फोन का बिल कितना आ रहा है। आप देखते हैं, जैसे ये मैंने प्रैक्टिकली देखा हुआ है, मेरा एक मार्केटिंग मैनेजर था, मेरा एक सेल्स पर्सन था मेरा एक बिजनेस के अंदर, उसका मैं देख रहा हूँ तो फोन का बिल महीने का आ रहा था दो हजार रुपये, तीन हजार रुपये, एंड आउटगोइंग कॉल्स काफी ज्यादा, मतलब दिन की सौ सौ डेढ़ सौ डेढ़ सौ आउटगोइंग कॉल्स हो रही है, और उसके सामने इनकम मुझे इतनी ज्यादा दिख नहीं रही है। तो आप पूछ सकते हो कि भैया तेरी कॉल्स तो बहुत हो रही है। उसके अंदर भी मजे की बात क्या है कि यही जो जिस व्यक्ति की मैं बात कर रहा हूँ, मैंने देखा कि रात को एक बजे उसका कॉल आ रहा है। अब वो आइटमाइज बिल जो आता है, मैंने उसका बिल निकलवाया because I was his manager, तो मैंने उसका बिल निकलवाया। बिल निकलवा के मैंने देखा कि रात को एक बजे कॉलें हो रही हैं, दो बजे कॉलें हो रही है, कभी-कभी तो सुबह पांच बजे छह बजे कॉल्स हो रही है गुड मॉर्निंग करने के लिए। मैंने उसको बोला बेटा तू ऐसी कौन सी कॉलिंग कर रहा है कि रात को एक बजे सुबह पांच बजे तू कस्टमर से बात कर रहा है। ऑब्वियसली आप भी समझ रहे हो, मैं भी समझ गया था, वो भी समझ गया था कि उसकी चोरी पकड़ी गई। बट ये क्या है, जब आप खर्चों पे नजर रखते हो कि आपका ट्रैवलिंग पे कितना खर्चा हो रहा है, खाने पीने पे कितना खर्चा हो रहा है, रूम्स के ऊपर कितना खर्चा हो रहा है, एंटरटेनमेंट पे कितना खर्चा हो रहा है, तो आपको एक पता चल जाता है कि भाई इसके ऊपर हमारे को बिजनेस आ रहा है कि नहीं आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल, मैं यहाँ से बॉम्बे किसी सेल्स पर्सन को भेजता हूँ, गुजरात से बॉम्बे में किसी सेल्स पर्सन को भेजता हूँ कि जाओ भाई ऑर्डर लेके आओ, उसको तीन दिन के लिए मैं बहुत अच्छे बढ़िया से three star four star hotel में रुकवाता हूँ, खाने पीने का उसका बहुत बड़ा तगड़ा बिल आ जाता है, दस पंद्रह हजार रुपए का उसका खाने पीने का बिल आ जाता है। शाम को भाई साहब एंजॉय भी करने जा रहे हैं, एंटरटेनमेंट के लिए भी जा रहे हैं, चाहे वो क्लबिंग जा रहे हैं, पबिंग जा रहे हैं, और उसके बाद मैं आके पूछता हूँ ऑर्डर कितना मिला, तो कुछ ऑर्डर नहीं मिला, तो यहाँ पे गड़बड़ हो रही है। तो इसीलिए ये जो खर्चे होते हैं, ये जो एक इंसान, ये तो सेलिंग के सिवाय भी मेरा मानना है, एक इंसान किस चीज के ऊपर कितना पैसा खर्च करता है ना, वो उसकी पर्सनैलिटी, उसकी फितरत और उसकी नेचर के बारे में बहुत ही सीक्रेटिव चीजें बताता है जो हमको आमतौर पे मालूम नहीं पड़ेगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई इंसान कपड़ों पे ज्यादा खर्चा करता है तो वो थोड़ा सा सेल्फ इमेज कॉन्शियस है, थोड़ा सा वेन है। वहीं पे कोई इंसान अगर बुक्स पे ज्यादा खर्चा कर रहा है या फिर अगर मूवीज पे ज्यादा खर्चा कर रहा है तो उसको ये सब रीडिंग का शौक है या पिक्चरें देखने का शौक है, तो आपको पता चलता है कि भाई किस तरह का इंसान है। Anyways, coming back to the point, तो जो हमारे एक्सपेंसेस होते हैं, they tell us how much money was sent by the sales people on travelling, lodging, meals, entertainment etcetera.
और इसके बेसिस पे आप ये खर्चों को कंपेयर कर सकते हो आपकी कंपनी पॉलिसी के साथ कि हमारी कंपनी की लिमिट्स क्या है, क्या पॉलिसीज है, और आप ये देख सकते हो कि भाई ये खर्चा करने के बाद कुछ सेल हुई कि नहीं हुई, कुछ प्रॉफिट हुआ कि नहीं हुआ। अगर नहीं हुआ है तो आपको थोड़ा सा प्यार से और कुछ जगह पे आपको थोड़ा सा कड़ाई से अपने सेल्स पर्सन को समझाना पड़ेगा कि भैया खर्चे वर्चे सब एक जगह पे, काम तो करना है, ठीक है। So with this we complete this very small topic of supervising the sales force. Next topic में हम लोग उठाएंगे यही खर्चों की बात, ये जो खर्चे हम लोगों ने अभी डिस्कस किए एक्सपेंसेस, तो हम इन्हीं को थोड़ा सा डिटेल्स में थोड़ा सा विस्तार से देखेंगे। So please click on the next video to learn about sale expenses. And meanwhile I hope आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब कर दिया होगा। लाइक बटन दबा दीजिए, उसमें बहुत मेहनत नहीं लगती, मेरे को थोड़ा मेरा ईगो बूस्ट हो जाता है। एंड कोई सवाल है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में पूछिए, I would be very happy to answer to all your queries, all your questions. And सीखते रहिए, keep learning with the Grumpy Professors. Thank you, thank you so much.